दोस्तों, पहले टी ट्वेंटी मैच में भारत की टीम ने साउथ अफ्रीका को बुरी तरह ढो डाला। इसके साथ साथ Sanju Samson ने जड़ दिया जबरदस्त शतक और दोस्तों, इस Sanju Samson के अलावा इन दो खिलाड़ियों ने भारत को दिलाई बड़ी जीत। तो ऐसे में दोस्तों जानते हैं कि पहला टी ट्वेंटी मैच जीतने के बाद किस प्लेयर को मिला प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड। और दोस्तों, Sanju Samson के अलावा दो कौन से खिलाड़ी थे जिन्होंने भारत को जीत दिलवाने में बड़ी भूमिका निभाई। जहां दोस्तों भारत और साउथ अफ्रीका की टीम के बीच पहला टी ट्वेंटी मुकाबला साउथ अफ्रीका के डरबन के मैदान पर खेला गया। जहां दोस्तों इस मैच में साउथ अफ्रीका ने टॉस जीतते ही गेंदबाजी करने का फैसला किया था और भारत की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दो सौ दो रन बना दिए थे आठ विकेट के नुकसान पर। जहां इस मैच में भारत की तरफ से Sanju Samson एक सौ सात रनों की शानदार पारी खेलकर आउट हुए थे। उनके इस पारी में दस छक्के के साथ सात चौके शामिल थे और उन्होंने केवल पचास गेंदों में एक सौ सात रनों की तूफानी पारी खेल डाली थी। जहां उनके अलावा तिलक वर्मा ने भी तैंतीस रन बनाए थे तो सूर्या इक्कीस रन बनाकर आउट हुए थे। जहां दोस्तों Sanju Samson के आउट होने के बाद भारत की टीम के एक के बाद एक विकेट गिर गए और दोस्तों आखिरी में बीस पच्चीस रन कम बने थे। लेकिन जब भारत की टीम गेंदबाजी करने उतरी तो फिर भारत की टीम ने कमाल की गेंदबाजी करते हुए साउथ अफ्रीका की टीम को एक सौ इकतालीस रन के अंदर ही समेट दिया और पहला टी ट्वेंटी मुकाबला इकसठ रनों के बड़े अंतर से अपने नाम कर लिया। जहां इस मैच में साउथ अफ्रीका की तरफ से क्लासन सबसे ज्यादा पच्चीस रन बनाकर आउट हुए थे और भारत की टीम ने इस चार मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में एक जीरो की बढ़त बना ली है। जहां इस मैच में दोस्तों भारतीय टीम की तरफ से शानदार प्रदर्शन करने के लिए Sanju Samson को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। उन्होंने दोस्तों एक सौ सात रनों की शानदार पारी खेली थी। और दोस्तों Sanju Samson के अलावा दो और खिलाड़ी थे जिन्होंने काफी कमाल की गेंदबाजी करी। एक दोस्तों वरुण चक्रवर्ती, जिन्होंने अपने चार ओवरों में केवल पच्चीस रन देकर तीन विकेट अपने नाम किए थे। और दोस्तों रवि बिश्नोई ने भी अपने चार ओवर में अट्ठाईस रन देकर तीन विकेट अपने नाम किए। और दोस्तों भारत की टीम ये बड़ा मुकाबला काफी आराम से जीत पाई। जहां इस मैच में भारत के लगभग सभी गेंदबाजों ने कमाल का प्रदर्शन करा था, लेकिन इन तीन खिलाड़ियों ने भारत को पहले टी ट्वेंटी में जीत दिलवाने के लिए सबसे अच्छा प्रदर्शन किया। ऐसे में दोस्तों भारत की शानदार जीत से अगर आप खुश हो तो आप इस वीडियो को एक लाइक करें। और दोस्तों ऐसे में क्या लगता है भारत की टीम अगले टी ट्वेंटी मैच में भी साउथ अफ्रीका को इसी तरह धूल चटा पाएगी कि नहीं? आप अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं।